प्रिस्ट हैं, पुजारी हैं, पंडित हैं, पुरोहीत हैं, ये इतने दरिद्र क्यों हैं? इनका जीवन इतना विपन्ने क्यों हैं? इनके घरों में, इनके जीवन में सुक्समरिद्धी का अभाव क्यों हैं? इसलिए है कि ये यजमानों की पूजा करते हैं, ये सेटों के घ और आप खुद वो सकते हैं जिस किआंट करते हैं यह उन्हें कुछ串ोट यह पीता आरति करें नहीं हो आरति कर ली हनुमान चालीशा कर ली ठीक है, सब चीजे प्रभावी हैं, पर ये ऐसा जैसे खाने के साथ सलाद, जैसे खाने के साथ पानी, ये पूरा खाना नहीं है परमात्मा के लिए, परमात्मा का पूरा खाना मंत्र है, उसकी विधान है, उसका सिस्टम है, तो स्री सुकतम जो रिगवेद से निकला है, वो कैसे आईडियल मनेंगे। अब लोगों के इसलिए पूझा पाँघ में रूजान की बनता। बहुत सरे लोग में फिरजॉद पूजा पाँट में परिडित नहीं होते। पूजा पाँख से प्रभावीत नहीं होते। पूजा पाँछ अनी जिवन में करते नहीं। चाहता है इनका फटावा दो साल से वो ठीक हुआ नहीं हमें जुरूर यह कुछ कर देंगे खुद नहीं अपने लिए करते हैं करतो सकते हैं पर यह अज्ञानता है मैं सबसे कहतो पहले अपने लिए पाठ करो समय बचे तो किसी और के लिए भी करता हो तो हमारा जीव अगर अच्छा होगा तबीफे प्रमात्म के प्रती आकरशन पीदा होगा लोग ओप शोर की तरफ जाना चाहेंगे कि यह पूजने वाले लोग हैं तो बड़े सम्रिध हैं हैं बड़े सुखी हैं बड़े शांत हैं बड़े स्वस्त हैं तभी तो उन्हें प्रेरना दे सकोगे और आपका जीवन दीन हीन फटे हाल खराब और बुरा है आपका नहीं सामान बात कर रहा हूं कि अगर किसी ऐसी जैसे डाक्टर है कोई अगर वो डाक्टर आपको चेक करत सांबहा हो यह बीमार के पास आ गई एकखा अपना विलाज कर घवागा इस फैस totally अगर प्रिष्ट पुजारी उनकी जीवन अच्चे नहीं है सवस्त नहीं जें समरिद नहीं है बहुत प्रॉस प्रस नहीं है उनके घर में धर अनज्र के धन दन्ञे के भंदार नहीं हैं तो दूसरे लोग प्रियृत नहीं हो सकते हैं, पुजापाठों के लिए, वो सोचते हैं, जिन्ने फिर अपना प्ριस्णा शोचरता हैं, उनने त करते हैं तो यह दो बहिता है तो हमें अपने जीवन को पहले सोचना चाहिए, तो तो तुम स्रिशुक्त की पुNow, पाठ करना, आर्यम शार्णम शुबय मस्तू